जिला सोलन के सनावर में चलती कार में अचानक आग लगने की घटना सामने आई है। सुखद बात यह रही कि गाड़ी में सवार समय रहते गाड़ी से बाहर निकल गए थे। गाड़ी कुछ ही देर में आग की लपटों से घिर चुकी थी। ये घटना रविवार दोपहर की है। राष्ट्रीय उच्च मार्ग नंबर पाँच पर सनावर के समीप चलती गाड़ी में ये घटना घटी, जिसमें एक कार में अचानक आग लग गई थी। ये कार पंजाब के डेराबस्सी से शिमला की ओर जा रही थी, जिसमें धर्मपुर सनावर के समीप पहुँचने पर अचानक आग लग गई। कार में सवार डेराबस्सी निवासी अंकुश सहित अन्य तीन लोग कार को बीच सड़क पर खड़ी कर एकदम कार से बाहर आ गए, तब जाकर उनकी जान बच सकी। कार में सवार व्यक्ति ने बताया कि ये कार केवल तीन माह पहले ही खरीदी थी। उन्होंने संभावना जताई कि शॉर्ट सर्किट से कार में आग लगी है।